हेलो बच्चा party, this is your SST educator Ujjwala Punj और आज की इस क्लास में हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं हमारे Geography का Chapter Resources and Development. और अब हम इतने सारे सॉइल टाइप्स को पढ़ने के बाद हमारे लास्ट सॉइल टाइप पे पहुंच चुके हैं जिसका नाम है forest soil. अब यार इस सॉइल को आइडेंटिफाई करना ना सबसे ज्यादा आसान है क्योंकि इसका दूसरा नाम है माउंटेनियस सॉइल। और सीरियसली ये जो सॉइल टाइप है हमारे माउंटेनियस रीजन में ही पाया जाता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो ये वाला रीजन है, ग्रीन, डार्क ग्रीन वाला है ना, सारा जो माउंटेनियस रीजन है यानी कि हमारा जो हिमालयन रीजन है वहां पर ये सॉइल टाइप पाया जाता है। और अभी अभी मैंने आपको बताया कि इस forest soil को हम लोग माउंटेनियस सॉइल भी बोलते हैं, माउंटेनियस सॉइल भी बोलते हैं। तो कंफ्यूज मत हो जाना यार, एक ही चीज है, नाम दो दो है। जैसे तुम्हारा एक निक नेम होता है और एक दूसरा स्कूल वाला नाम होता है ना, तो यहाँ पर भी दो दो नाम है। अब देखिए हमारे सॉइल की बात करें तो these are found in the hilly and the mountainous regions या एरियाज। तो हमारे जो हिली एरियाज है, माउंटेनियस रीजन्स है, वहां पर ये सॉइल टाइप पाया जाता है। Soil texture is loamy and silty in the valley sides and coarse grained in the upper slopes. इस लाइन को ध्यान से समझिएगा, मैं ही समझाऊंगी। देखो यार, हमारा ये जो सॉइल टाइप है ना, एक तरीके से हमारे जो पहाड़ी एरियाज में पाया जाता है, तो जो अपर स्लोप्स होते हैं पहाड़ के, यानी कि जो ऊपरी हिस्सा होता है पहाड़ का, वहां पर ये सॉइल टाइप क्या है, कोर्स ग्रेन्ड है। यानी कि यहाँ पर जो सॉइल पाया जाएगा, अगर आप उसके टेक्सचर को चेक करेंगे तो वो टेक्सचर काफी ज्यादा, हम बोल सकते हैं बेकार टेक्सचर होगा, बहुत मोटी मोटी ग्रेन्स उसमें होंगी। लेकिन वहीं पर अगर हम वैलीज में देखें या फिर जो हमारा नीचे ये वैली फ्लोर्स जो हैं, माउंटेनियस फुटहिल्स जो हैं, यहाँ पर जो मिट्टी पाई जाएगी वो लोमी एंड सिल्टी होगी, यानी कि काफी फाइन टेक्सचर की मिट्टी होगी, बहुत अच्छी मिट्टी होगी जो जिसमें मतलब वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होगी। अब ऐसा क्यों होता है कि ऊपर खुरदुरी मिट्टी है, नीचे बड़ी सॉफ्ट सी मिट्टी है, अच्छी सी मिट्टी है, ऐसा क्यों है? क्योंकि बच्चों होता क्या है ना कि जब पानी है, ग्लेशियर है, इन सब चीजों की वजह से ऊपर का जो सैंड सिल्ट क्ले होता है वो नीचे बहकर आ जाता है स्लोप से और यहाँ नीचे डिपॉजिट हो जाता है। That is why सारा जो अच्छा अच्छा मिट्टी का पार्ट है वो यहाँ आ गया है और यहाँ पर बड़ी हम बोल सकते हैं कोर्स ग्रेन्ड मिट्टी रह गई है। ठीक है, that is why loamy silty valleys में होता है और कोर्स ग्रेन्ड अपर स्लोप्स में होता है। उसी के साथ देखो नीचे क्या लिखा है, in the snow covered areas of the Himalayas the soil experience denudation and are acidic with low humus content. The soil is fertile on the river terraces and alluvial fans. यहाँ पर भी वही सेम बात हो रही है। बेसिकली यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि ये जो सॉइल टाइप है हिमालयाज के स्नो कवर्ड रीजन्स में, यानी कि जहां पर बर्फ होती है उन रीजन्स के अंदर ये सॉइल जो है डेन्यूडेशन को एक्सपीरियंस करता है। Now what is denudation? देखिए बच्चों ये हमारा हिमालय समझ लो, वैसे तो ऑब्वियसली हिमालयन पीक्स तो कितनी बड़ी बड़ी होते हैं, हमने यहाँ छोटी सी बना दी। तो हिमालयाज में जो स्नो कवर्ड इलाके हैं, यानी कि ये जो ऊपर ऊपर वाले जहाँ बर्फ होती है ना, जहाँ बर्फ रहती है, उन एरियाज के अंदर सॉइल जो रहता है, बर्फ के नीचे जो मिट्टी है वो डेन्यूडेशन उसकी होती रहती है। उसकी डेन्यूडेशन होने का ये मतलब है कि वो जो मिट्टी है वो इरोड हो रही है या वेयरिंग ऑफ दैट सॉइल, ठीक है। तो वो मिट्टी डेन्यूड क्यों हो रही है, क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया था कि अपर स्लोप्स में ऑब्वियसली बात है ना, ग्रेविटी तो नीचे की तरफ जाती है, तो सारा जो पानी है, जो ग्लेशियर है, वो बह के नीचे की तरफ आएगा, जो अपने साथ जब फ्रिक्शन में सॉइल के साथ आएगा तो वो सॉइल की भी जो टॉप लेयर होती है उसको भी अपने साथ नीचे लेकर आ जाता है। दैट इज वाई यहाँ पर अपर स्लोप्स में या फिर स्नो कवर्ड एरियाज में जो सॉइल है उसकी टॉप लेयर हट जाती है, वॉश ऑफ हो जाती है, वेयरिंग ऑफ हो जाता है उसका। That is what is written here. साथ ही में एसिडिक होगी यहाँ पर मिट्टी और उसमें लो ह्यूमस कंटेंट भी रहेगा, ऑर्गेनिक मैटर भी कम रहेगा, वो मिट्टी एसिडिक भी होगी। एंड दैट इज वाई हम बोल सकते हैं कि जो अपर स्लोप्स में मिट्टी है वो फर्टाइल नहीं है, वहां पर ज्यादा वेजिटेशन नहीं हो सकती है। और उसी के साथ में फर्टाइल कहाँ पे है, रिवर टेरेसेस और एलुवियल फैंस में भाई, मतलब कि जो हमारा वैली एरिया है, जो नीचे वाला एरिया है, वहां पर ये जो है मिट्टी फर्टाइल आपको दिखेगी या पाई जाएगी। बेसिकली सॉइल टाइप में क्या है, दिक्कत कुछ भी नहीं है, दिक्कत सिर्फ यही है कि अपर स्लोप्स में कोर्स ग्रेन्ड है, वहां पर एसिडिक है, लो ह्यूमस कंटेंट है, और जो वैली फ्लोर्स है वहां पर ये मिट्टी जो है फर्टाइल भी होती है, वहां पर लोमी सिल्टी भी होती है, वहां अच्छी मिट्टी पाई जाती है, क्योंकि सारी जो है बहकर नीचे आ गई है पानी के साथ में, ठीक है। सो आई होप ये बात बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है। ये था बच्चों हमारा फॉरेस्ट एंड माउंटेनियस सॉइल। अब हम अगले सेशन के अंदर बात करेंगे सॉइल इरोजन की और सॉइल कंजर्वेशन की। तो सॉइल इरोजन पहली बात तो होता क्या है, सॉइल इरोजन किन चीजों से होता है, और उसके बाद इसी सॉइल इरोजन को रोकने के लिए हम लोग क्या-क्या मेजर्स अपना सकते हैं, वो सारी बातें हम लोग अपने अगले सेशन में करेंगे, which is a very very important topic जो कि पूछा जाता है हमारे बोर्ड एग्जाम्स में। तो I will see you in the next session, तब तक के लिए take care and bye bye.